गुड मॉनिंग आवरिवन नमस्कार प्रिवर्तन आईएस अकेडमी में आप सभी लोगों को हार्दिक स्वागत है 15 अगस 2019 करे दिन वो सुब दिन जिस दिन हिंदुस्तान को हिंदुस्तान के तमाम नागरिकों को प्रिटिस आसन से प्रिटिस हुकूमत से एक तरीके करते मिली आप सबको इंडिपेंडेंडेंस टे और सफंदर्ता दिवस्त की हार्दिक सुब काम लाए और आपको जरूर में रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको जो सबसे ज्यादा प्रभावित किया जिसने आप तक आपको लगा कि यह व्यक्ति बहुत जिसने तगड़ा यो जाती है आर्मी पर्सनल से रिलेटेड और यह पूरा इस्यूज क्या है उसका हम लग देखते हैं मनिपूर के अंदर यह केस उठा कि मनिपूर में बहुत से ऐसे जहां पर आर्मी तेनाच थी तो वहां पर कुछ इनोसेंट्स लोग भी उनको मारा गया तो एक तरीके से फि आर्मी के लोग हैं दूसरी बात जम्म और कस्मिरिया इसी डिफिकल सिच्वेशन में जो लोग तेनाच उनको डिमोर्लाइज करती इस तरह की चीज़े ठीक है और उसी के बारे में पूरा प्रोसेस है सुप्रेम कोट इसमें सुनवाई कर रहा बीस अगस्त को एक तरीके से सुनवाई होने वाली है एक्चुली जरूत इस बात की थी कि अगर फेक एंकाउंटर यानि आर्मी मैं है और अगर उनको उनके द्वारा फेक एंकाउंटर किये गए है तो इसकी इंक्वाइरी होनी चाहिए रियलिटी है यह लेकिन इंक्वाइरी में एक बैलन्स भी होना जुरूरी इस प्रकार इंक्वाइरी ना हो कि जो आर्मी परसनल है उनके द्रेक्वडराजेशन की फीलिंग आए या फिर उनको लगे कि इस प्रकार की जो कारवाई हो रही है वो वन साइड़ टाइप में हो रही है ठीक है तो यह जुरूरी है मतलब इनोसेंट आर्मी के जो ओफिशर से उन पर भी तरही चीज़े नहीं होने चाहिए ये भी ध्यान रखना जुरूरी है सेकेंड बहुत इंपॉर्टेंट है रुपी का जो लगातार डाउनफोल हो रहा है क्रंशी की जो वैल्यू गिर रही है इसके बारे में यहाँ पर कुछ इंफोर्मेशन्स है लेकिन इस इंफोर्मेशन्स में हम लोग डेटेल से एडिटोरियल आया है बेसिक से स्टार्ट करेंगे कि आखर यह फंडा क्या इस्यू क्या है और 2013 के बाद 2013 के बाद हिंदोस्तान की करंशी पहली बार इतनी लोग हुई है आगस 2013 में के बाद हम देख रहें 70 रुपे डॉलर क्रोस कर गई थी यह चैलेंज है कंट्री के सामें तो इसको समझेंगे इसके पॉजिटिव नेगेटिव क्या हो सकते हैं इन सारे चीज़ों हम लोग देखेंगे देखेंगे यहां पर जो न्यूज है पंद्रा सो पचेत्र याइस वन थाउजन्ट फाइवंड़ सेंटिफाइव पंद्रा सो पचेत्र ऐसे बच्चे अभी भी हैं जो सेक्शुली अब्यूज किये गए और अभी भी सेल्थर हों में रहे हैं सेंटर गौर्णमेंट ने बताया सुप्रेम कोट में तो आप यह कर क्या रहें मतलब आप यह बात बता रहे हैं तो क्या यह चीज जो आप इनफोर्मेशन दे रहे हैं इसका मतलब यह है कि आप सफर्ड अब्यूज 1286 गर्ल्स 286 मतलब इतना यह डाटा दिया गया पॉर्नोग्राफी हो यह नंबर ओफोर्फंच सेल्थर हॉम्स के बारे में डिटेल्स दी गई यहां पर ठीक है कहने का मतलब सिंप्लिफाइड यह है कि आप आपने सर्वे किया कुछ बच्चों पर सब्सक्राइब करें कि बड़ा क्यों से कंट्री के सामने भी और यह के वाल एक स्टेट की बात नहीं है अलग-अलग राज्यों में हमें देख रहे हैं इस परकार की न्यूज दिखाई दे रही है तो इनको रोकने के जिम्मेदार भी सेंट्रल गवर्मेंट्स की है और सें सब्सक्राइब करें कि इस परकार के इस परकार के जो ऑर्गनाइजेशन चल रहे हैं चल रहे हैं उनको कोई भी एक्टिविटीज ना हो और एक और बड़ा सवाल उठ रहा है कि कुछ गवर्मेंट ऑफिशल्स का इन्वोल्मेंट इनमें एक और चैलेंज के रूप में आत सब्सक्राइब करेंजेशन चल रहे हैं कि क्रंशी क्रोश फायर दवीकनिंग रूपे इस अन अपर्चुनिटी टू बूस्ट एक्सपोर्ट यह सारी चीजे क्या कि जो क्रंशी की वैल्यू कम हुई है उससे एक पर्चुनिटी मिलती है कि हम लोग एक्सपोर्ट को यानि जो निर्यात उसको बढ़ा सकते हैं पूरा माजरा समझेंगे आकिरी चीजे हुई क्या है देखिए भारत की क्रंशी जो है लगातार इंदिरों में स्ट्रगल फेस कर रही है डोलर की तुलना में और लगबग हम देखते हैं कि 68 69 के असपास भूम रही थी लेकिन अचानक क क्या हुआ कि 70 क्रोस हो गया मतलब 70 से उपर होगी हमारी क्रंशी की वैल्यू कम होगी ऐस कंपेर टू डोलर इसके पीछे रीजन क्या था सबसे बड़ा रीजन था इसमें लेरा जो कि तुर्की क्रंशी है वो लगभग 40 परसेंट तक गिर गई यूएस के कंपेर में लेकिन केवल दो दिनों में 16 परसेंट फ्राइडे को 6.7 परसेंट मंडे को इसका डाउनफोल हुआ गिर गई इसकी वज़े से क्रंशी क्रैसीज देखने को मिल रहा है यहने डोनाल ट्रम्प की जो पोलसीज है वो दुनिया को हिला देने वाली है और दुनिया के अंदर इस प्रक सेंक्सेशन लगाया और भारत ने भी काउंटर किया है लेकिन तुर्की पर डबल कर देंगे यानि जो यह अभी ट्रेड वार पूरे वर्ल्ड के अंदर सुनामी के रूप में उब रहा है स्टील एंड अल्यूमिन वही आइटम है जिसके माध्यम से यूस से ने स्टार्ट क्या तर ट्रेड वार और फिर चैचाइना पर हो और उसके बाद हम देख रहें कनाटा यूरोपियन यूनियन अलग-अलग कंट्री अलग-अलग कॉंटिनेंट्स की कंट्रीज के तुरू इस प्रगार के सैंक्सेशन पर दिवन लगते हुए दिखाई दे रहे हैं हाली में दुबोन की हालत में अभी पहुंचाने की सिती में और यहां पर ऐसी क्रंशी ऐसी कंट्री काफी सफर करेगी जिनके पास पोटेंशल कम है जिनके पास लगेगा कि यह खुद की एकनोमी पर एक तरीकी से ज्यादा डिपेंडेबल है देखिए भारत के संद्रम एक चीज औ पर यहां कि एकनोमी बहुत बड़ा रोल पले नहीं करती बलकि कंजप्शन बेस हम कितना उपक करते हैं और हमारी कंट्री और हमारी पोपुलेशन इतनी बड़ी है इतना मार्केट है कि हम कुछ दिन कुछ मैने सरवायू कर सकते बिना एक्सपोर्टर इंपोर्ट के भी और इसके पीछे कई सारे रीजन से इसलामिक एक तरीके से हम देखते हैं तुर्की के अंदर काफी चेंज किये और जो तैयब रोड़ोगोन है अभी जो प्रिजिडेंट बने वहां पर उन्होंने इस प्रकास से ट्रम्स एस्टिविलेस्मेंट किया कि वही है प्रिजिडेंट इन्स टेबिलिटी जो देखने को मिल रही है आगजर हम स्टोक मार्केट की बात करें तो स्टोक मार्केट के अंदर चेंज होने से के से अपडाउन होते हैं और कंपनी की वैल्यू भी एक तरीक कीशिश अपडाउन होती है इसके लावाग कर आपने success 2018 पड़ा हो त यह सबसे बड़ा चलेंग था इसके लाव सत्तर से उपर जो वैल्यू हुई है हालाकि इसका बैनेफिट भी हो सकता भारत के लिए क्योंकि इसमें भारत की जो फोरेक्स रिजरो है फोरेक्स रिजरो टाल भी बीलियंड डॉलर यह ऐसी अमाउंट, जो मतलब हम significant के रूपたい यह फोरेक्स प्रकार की के एवज मिए वैल्यूज के बराबर हमारे पास 400 बिलियन डॉलर अमाउंट जो कि बड़ी अमाउंट कह सकते हैं और इसके माद्यम से हम मौशली ट्रेड जो होता है वो फोरन करणशी में होता है उसमें भी सबसे ज़्यादा होता है यूस डॉलर के अंदर export बढ़ा सकते हैं export कैसे बढ़ा सकते हैं for example अगर हमारी करणशी की value कम होती है तो हमसे जो खरीदेगा वो सस्ता खरीदेगा और हम जो आयात करेंगे import करेंगे वो बहुत costly हो जाएगा ये एक negative होगा इसके अलावा हम लोग दो तीन item ऐसे हैं जो हम लोग बहुत ज़्यादा म देख सकते हैं कि बढ़ना त्या हो सकता यह देखिए ओइल प्राइस हमेशा रिस्क पर बना हुआ है और यह सारी चीजी अभी भी है कि एक अपर्चुनिटी जितों दिखाई देती है कि हम लोग एक्सपोर्ट बढ़ा दें अपना निर्यात बढ़ा दें लेकिन चैलेंज भ बारे में इससे पहले हम थोड़ा मैप देख लेती इस आर्टिकल को डिसकुशन करेंगे कि यह गजनी है और यह वही गजनी है जो महमद घजनवी भारत में आया था और इससे काबूल बहुत बढ़ता है ठीक है तो पाकिस्तान की तरफ से काफी से बढ़ाई गई पाकिस् इसका मतलब यह है कि वहां पर जो कंट्री है उसके अंदर गवर्मेंट पूरी तरीके से फेल हुई है आप एक एक कंट्री का एक्जामपल लेंगे जिसमें इस प्रकार की चीजें हो रही है या फिर जितनी मिलिटेंसी है जितनी आतकवादी फिल रहे है उसके पीछे सबसे बड़ा रिजन है गवर्मेंट का फिलियर होना आप सीरिया देख लीजी इराक देख लीजी इन कंट्री में सबसे ज्यादा क्यों है क्योंकि गव सब्सक्राइब करता था और अब लेकिन यूएस ने पिछले दिनों कहा कि हम लोग बात करेंगे तालिबान से बात्चित भी हुई उनकी और दोहा के अंदर एक तरीके से बात हुई ठीक है कि दोहा के अंदर बात हुई और एक तरीके से का कि हम लोग शांती प्रोसेस पर फोलो करेंगे लेकिन इस प्रकार की कई नजर नहीं आते कि तालिबान वहां पर कोई शांती दिखाएगा तालिबान की जो प्रेजेंस है वो पाकिस्तान में चले आते हैं कभी वहां चले ज दी जाएगी इससे पता चलता ही गोर्रमेंट की जो सिच्वेशन से कितनी खराब हालत में हैं इस समय सिच्वेशन को देखिए अलग-अलग सीटीज में अलग-अलग में जिस प्रकार से प्रेजेंस बढ़ रही है तो इन फ्यूचर ये काफी चैलेंजिंग होगा और ही ब महाँ पड़ेगा देखिए भारत के लिए बड़ी चुनोती हो जाएगा क्योंकि भारत इससे में पाकिस्तान या अलग-अलग की तरफ से भी एक तरी किसे टर्रीजम को फेस कर रहा है अगर अफगानिस्तान में इस्टेबलेटी हो जाती है तो जो हम लोग एक ड्रीम तो बड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा हमारे लिए क्योंकि हम चाहते हैं ऐसे एकसेस करें लेकिन हमारे लिए बहुत हम पूरी तरीके से इरान पर डिपेंडेबल हो जाएगे और इरान इन दुनों वैसे संकट झेल रहा है इरान की खुद की तसलिए नहीं कि वो कितने दि के लिए अफगानिस्तान बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है सिक्योर्टी और जो सेंट्रल एशिया है उनको अक्सेस करने के लिए कि कि यहां पर बात करेगी भारत और पाकिस्तान के बीच में ट्रेड रिलेशनशिप की बारे में और यह आकर न्यूज में क्यों आया प् फाइदा हो सकता है तो इसको थोड़ा समझते हैं कि आखिर यह क्या इश्यू है कैसे फाइदा हो सकता है तो काफी चीजों इनने बताई भारत और पाकिस्तान के मद्दे जो ट्रेड होता था 2013-14 में हो था 2.70 बिलिन डॉलर ठीक है इसके बाद 2017-18 में पहुंच गया तो प एक हिस्सा है इसके अलावा भी हम देखने की इंडिरेक्ट रेड यानि ऐसी कंट्री थर्ड कंट्री के तुरू ट्रेड भी हो रहा जो कि लगबग 10 टाइम्स हो सकता है जैसे यूए के तुरू ट्रेड कर लेना हो यह अलग हम देखने की कहिने के प्रिजेंस तो है इसके बात इन्होंने बात करें कि भारत और पाकिस्तान अगर ट्रेड रिलेशन्शिप को स्ट्रोंग कर लेते हैं तो इससे काफी अप्रचुनिटीज होगी दोनों कंट्रीज के लिए और इसमें अलग-अलग सेक्शन में बताया गया कि कहां कहां पर किसके सेक्टर में हम लोग चाहिए इसके लावा चाहिए वह मामले में बड़ा बदलाव कर सकते हैं क्योंकि इंडिया तो डेफिनिया है स्ट्रें बहुत जाला ग्रो कर चुका है ईंडिया की संट्र है वो दुनिया के तमाम देश्वं में एक तरीकिसे बੌके से और बहुत से country जो है वो इंडिया में आते हैं अगर दोनों के बीच में trade relationship strong होते हैं तो health sector इंडिया के लिए भी important हो जाएगा और लेकिन ये जो सारी चीज़ें नोंने बताए कि ठीक है ये सारी चीज़ें हो जाएंगी और सारक के मात्यम से हम लोग trade को increase करें लेकिन ये सभी चीज़ें तब तक possible नहीं है जब तक कि political relationship यानि राजनितिक सम्मंदों में वो change ना जाए ठीक है trade sports या फिर हम cultural एक तरी कैसे relationship करते हैं political relationship कैसे हैं तो countries के बीच में तो देशों के बीच में relationship राजनितिक रूप से strong होने जुरूरी है ये सारे जो relations होंगे वो एक तरी कैसे another phrase होता है second कह सकते हैं कि ये बात की बात होती है देखिए ये ओपी रावज जो कि हमारे इससमें chief election commissioner है आप लोगों नीचे कमें commissioner है या फिर जो election commission का provision Indian constitution के कौन से article के अंदर किया गया है यहां पर एक interview आप भी इसको पढ़िए गाई इसकी PDF जो है आप लोग description में लिंक दिया गया टेलग्राम चैनल का वहां से डाउनलोड कर लीजिए और ये interview आप लोग भी पढ़िए ठीक है मैं इसका बसकरक्स बता इसके बारे में काम कर रहे हैं उनको citizenship voting का राइट दिया गया इस बार ठीक है इसके लाव फेक न्यूजिज न्यूज के बारे में अगर हम देखें तो लगातार फेक न्यूज बड़ी है इस चैलेंज है इलेक्ट्रोल बोंड्स यानि इस परकार से जो बोंड एक स्कीम कि इवियम के ऊपर कई सारे question mark लगते हैं कि इवियम पर हो सकती नहीं हो सकती तो उनके बारे में opinion रखाई इनोंने इसके लाव आप साइमिल्टेनियस पोल्स के बारे में बात करें कि एक साथ राज्य विधान सभा व्लोक सभा के चुनाव हो जाने ची तो इस पर अलग अल लिंक पर उपन करिए चैनल को वहां पर सब्सक्राइब करके और वहां से टेलिग्राम से आप ले लिजिए ठीक है तो आज इस दा हिंदू में हम लोग काफी ब्रीफ में करें क्योंकि इंडिपेंडेंस डेवी है फ्रीडम डेवी कह सकते एक तरीके से और आज साड़े रहेंगा तो वह सुनना चाहिए हम लोगों को रिजन यह है कि हो सकता हमारे डिफरेंसी जो प्लेटिकल डिफरेंस ओ आइडिलोजिकल डिफरेंसी जो लेकिन उससे भी ज्यादा हमारे लिए इंपोर्टेंट है कि वह इसमें प्राइम मिनिस्ट्र और कंस्ट को होल्ड कर र इस प्रकार के क्वेश्चन को क्लेरिफाई करने के लिए कि तीस बिनिट पैंतिस बिनिट को अंडरस्टैंड कि यह जाए कि क्या गोर्मेंट का लास्ट यह कुछ क्या नया होता इस बार देखने को मिलता है और आपने देखा होगा कि जब भी वह स्पीच देते हैं खासकर धेरो सुब कामना जैहिन खुछ रहिए मस्त रहिए और आगे बढ़ते रहिए धन्यवाद